नमस्कार दोस्तों, मैं Anamika यादव आज आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इससे पहले मैंने जो jnv के लिए Video अपलोड किया था वो वर्ग, वर्गमूल और घन घनमूल के चैप्टर से था। यानी दोस्तों, उस Video में मैंने आपको वर्ग और वर्गमूल क्या होता है, घन और घनमूल क्या होता है, ये बात भली भांति बताई थी। यहाँ तक वर्गमूल और घनमूल निकालने की विधियाँ भी बताई थी। अपने इस Video में आज हम लोग प्रश्नों को हल करने वाले हैं बिना देर किए हुए। ठीक है दोस्तों, ये Video बहुत ही लेट में आ रहा है, कुछ देर हो गई थी इस Video को बनाने में, मतलब एक प्रकार से आप मान सकते हैं टाइम ही नहीं मिला। तो फिलहाल चलिए आइए अभी हम लोग इस Video को अपने शुरू करते हैं और कोशिश करते हैं कि इस Video में हमारी जो मेन मेन सवालें हैं वो क्या है, हल हो जाए। ठीक है, देखिए तो जैसे आपकी पहली सवाल क्या है, पहली सवाल दोस्तों लिखा हुआ है कि रूट में एक हजार नवासी भागे एक, एक सौ इक्कीस। दोस्तों ये हमारी पहली नंबर सवाल है। ठीक है, ये हमारी पहली नंबर सवाल है। देखिए अभी हम लोग इसे हल कैसे करते हैं। तो अगर आप देखिए ये जो रूट लगा हुआ है ये दोनों संख्या पे लगा हुआ है, इस पे भी लगा हुआ है, इस पे भी लगा हुआ है। इसका मतलब क्या है कि हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब बताइए दस नवासी किसका वर्ग है, तैंतीस का वर्ग है। किसका वर्ग है, तैंतीस का। तो तैंतीस पे वर्ग, इसके बाद रूट है, क्या है, रूट, फिर भाग का सिंबल। अब एक सौ इक्कीस, इक्कीस, एक सौ इक्कीस किसका वर्ग है, ग्यारह का। दोस्तों मैंने आपसे कहा था कम से कम आप एक से लेके तीस तक तो वर्ग याद कर लीजिए, ताकि अब बताइए अब आप क्या, अगर मान लीजिए तैंतीस का तो आप निकाल लेंगे, अब अगर एक सौ इक्कीस आ गया तो क्या आप, आप इसका वर्ग निकालने बैठेंगे, नहीं ना। तो आपको इसमें क्या याद होना चाहिए ताकि हम लोग क्या कर ले, एकदम फट से बता दें आंसर क्या होने वाला है ना। तो चलिए देखिए आगे का हम लोग अपना प्रश्न हल करते हैं। आगे इसमें देखिए क्या कह रहा है। अब देखिए, अब आप हम जानते हैं कि रूट से क्या होता है, स्क्वायर कट जाता है, क्योंकि दोस्तों देखिए ये जो खाली, ये जो खाली रूट ऐसे लगा हुआ है, देखिए ये जो खाली ऐसे रूट होता है इसका मतलब होता है कि यहाँ पे क्या है, वर्ग है। ठीक है, और ऐसे इस रूट का मतलब क्या होता है, वन बाई टू होता है। और मान लीजिए ये ऐसे है तो इस रूट का मतलब वन बाई क्या होगा, थ्री होगा। मैंने आपको अपने पहले वाले Video में बताया है। तो देखिए अब बताइए हमें आप जो अब स्क्वायर से रूट क्या हो जाएगा, कट जाएगा, इस स्क्वायर से भी रूट यहाँ क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो अब यहाँ आया तैंतीस, भाग का सिंबल ग्यारह, भाग देंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, तीन। ठीक है, ये हमारा राइट आंसर हो गया। चलिए अब हम हल कर लेते हैं अपनी सेकंड नंबर सवाल। देखिए सेकंड नंबर सवाल में हमसे कहा जा रहा है कि पहली बात तो एक क्यूब है, cube root है, ठीक है, ये हमारा प्रश्न है, इसका हमें मान बताना है। क्या करना है दोस्तों, इसका हमें मान बताना है, यानी इसे हमें सॉल्व करके इसका आंसर हमें देना है। तो देखिए अब आप क्या करें, मैंने आपको बताया यदि यहाँ तीन है इसका मतलब क्या, हमसे घन पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है, घन। यदि कुछ ना होता यानी मतलब बताना है कि वह किस, ये जिसके अंदर जो संख्या है वो किस संख्या का क्या है, वर्ग है। लेकिन यहाँ पे तीन लिखा हुआ है, इसका मतलब कि इसके अंदर जो संख्या है वो किसी न किसी की घन होगी। तो देखिए जब आपको ऐसा मिल जाए तब कैसे करेंगे ना, तो सबसे पहले आप करिए दशमलव को हटा लीजिए। क्या करिए, आई मीन क्या करिए, दशमलव को लीजिए आप हटा। तो देखिए तीन अंक के बाद दशमलव है ना, तो पहले ऊपर आठ ही लिखिए, दशमलव के स्थान पे एक, एक दो तीन, तीन अंक के बाद दशमलव तो नीचे तीन जीरो लिख दिया। अब बताइए दो किस संख्या का घन है, सॉरी आठ किस संख्या का घन है, तो दो का और एक हजार दस का है। और इन दोनों, इन दोनों का हमने ये अब सही हुआ ना, तो अब ये, ये क्यूब से क्यूब क्या हो जाएगा, कट जाएगा, बचा हमारा दो बटे में दस, यानी दोस्तों two point zero point two. देखिए कैसे यहाँ एक जीरो था तो एक अंक के बाद दशमलव लगा दिया, मैंने आपको ये तरीका पहले ही बताया था। चलिए थर्ड नंबर सवाल हल कर लेते हैं। देखिए थर्ड नंबर सवाल में हमसे कहा जा रहा है दोस्तों कि एक स्कूल में विद्यार्थियों से दो हज़ार तीन सौ चार रुपये, दो हज़ार तीन सौ चार रुपये फीस के लिए गए। ठीक है, एक स्कूल में विद्यार्थियों से दो हज़ार तीन सौ रुपये फीस के लिए गए। यदि प्रत्येक विद्यार्थी ने उतने पैसे दिए जितने विद्यार्थियों की संख्या थी, तो विद्यार्थियों की संख्या कितनी थी। ठीक है, तो देखिए कह रहा है कि जितने विद्यार्थी थी उतने ही पैसे दिए, अगर टोटल इतने, इतना पैसे गया है तो दोस्तों यदि मैं इसका क्या निकाल लूँ, वर्गमूल निकाल लूँ, तो पता चल जाएगा कि कितने विद्यार्थी थे। ठीक है, तो चलिए आइए अब हम लोग आपको इसका वर्गमूल निकालने, आपको मैंने वर्गमूल निकालना सिखाया ना, देखिए उसी विधि से हम लोग यहाँ करते हैं। पहले कुछ इस प्रकार का हम लोग डायग्राम बनाते हैं, अब पीछे से जोड़ा बनाते हैं, बना लिया पीछे से। तो अब चलिए तेईस से कम किस संख्या का वर्ग है, चार का, तो यहाँ लिखिए चार, यहाँ लिखिए यहाँ, तो यहाँ आएगा सोलह। अब चलिए सोलह में से घटाएंगे तो यहाँ सात, पीछे के दो जोड़े क्या होते हैं उतर आते। अब इसे जोड़ेंगे तो चार चार आठ हो जाएगा। अब बताइए किस संख्या को बढ़ाएं, यहाँ उसी संख्या से गुणा कर दिया तो इतना आ जाए या तो इसी से कम आ जाए, तो हम बढ़ा रहे हैं यहाँ आठ और आठ से ही गुणा कर रहे हैं। तो देखिए आठ अठे चौंसठ, तो हासिल में छः चला जाएगा, तो आठ अठे चौंसठ छः सत्तर, यहाँ भी हम आठ लिख देंगे, यहाँ तो पूरा कैंसिल हो गया। यानी दोस्तों तेईस जीरो चार ये किस संख्या का वर्ग है, अड़तालीस का। यानी दोस्तों अड़तालीस बच्चे थे और सभी ने अड़तालीस अड़तालीस रुपए दिए, तभी तो टोटल दो हज़ार तीन सौ चार रुपये हुए ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली नंबर जो हमारी सवाल है, वो कुछ कुछ इस प्रकार की है। देखिए कह रहा है हल कीजिए रूट में एक सौ उनहत्तर प्लस रूट में एक सौ चौवालीस माइनस रूट में दो सौ पच्चीस। ये है दोस्तों हमारी चौथी नंबर सवाल, ठीक है। अब देखिए इसे हल करना, मैंने आपको पहले ही राय सलाह दिया था कि एक से तीस तक वर्ग, एक से बीस तक घन, याद कर लीजिए, अन्यथा बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब बताइए एक सौ उनहत्तर किसका वर्ग है, तेरह का है, यहाँ रूट प्लस एक सौ चौवालीस बारह का वर्ग है, दो सौ पच्चीस पंद्रह का वर्ग है। अब वर्ग से रूट क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो यहाँ तेरह प्लस बारह माइनस पंद्रह, इसे जोड़ेंगे तो यहाँ पच्चीस माइनस पंद्रह इक्वल क्या आ जाएगा, दस, ठीक है। आई होप कि आपको ये सवाल समझ में आ गई। इस सवाल में कुछ नहीं था दोस्तों, केवल आपको वर्ग याद होना चाहिए था। यदि आपको वर्ग याद होता तो आप इसे भली भांति कर लेते। अब देखिए हमारी पांचवी नंबर सवाल क्या कह रहा है कि यहीं पे कर दे रहे हैं, ज़्यादा जगह नहीं लेगा, जीरो पॉइंट जीरो फोर, ठीक है, का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। मतलब ये किस संख्या का वर्ग है या फिर इसका वर्गमूल क्या होगा। तो मैंने आपको बताया था ये ऐसे सवालों के लिए क्या करें। देखिए इसका वर्गमूल ज्ञात करने के लिए फ़िलहाल हमसे कह रहा है ना, तो इसका हम लोग क्या निकालेंगे, वर्गमूल। और वर्गमूल निकालने का तरीका क्या होता है, कुछ इस प्रकार का होता है, होता है कि नहीं। लेकिन देखिए अभी ये दशमलव में है तो वर्गमूल निकालने में थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, तो हम एक काम करते हैं, दशमलव इसका क्या कर लेते हैं, हटा लेते हैं। दशमलव हटा लेंगे तो कुछ इस प्रकार हो जाएगा ना। तो अब ऐसे ही देख लीजिए, निकालने की कोई ज़रूरत ही नहीं है कि जो चार है वो दो का वर्गमूल है, मतलब चार का वर्गमूल क्या है, दो, चार वर्ग दो का वर्ग है और सौ जो है वो दस का वर्ग है। यानी दोस्तों एक यहाँ एक जीरो तो एक अंक के बाद दशमलव, यानी जीरो पॉइंट टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अब चलिए हम लोग पेज को लेते हैं पलट, जगह उधर बची नहीं है, अब हम लोग करते हैं इधर हल, ठीक है। तो देखिए अब जो इसके बाद हमारी छठी नंबर सवाल है दोस्तों, देखिए क्या कह रहा है कि चार सही उनतीस बटे में उनचास, ये हमारा क्वेश्चन है, चार सही उनतीस बटे में उनचास का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। फिर वही पूछ रहा है कि यह किस संख्या का वर्ग, पहले इसे चलिए देखिए, हमने को जब आपको कुछ ऐसा दिख जाए तो इसका गुणा करेंगे और इसे क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो देखिए चलिए हम लोग चार का उनचास में गुणा करते हैं, क्या करते हैं, चार का उनचास में गुणा करके उनतीस उसमें क्या कर देंगे दोस्तों, हम लोग जोड़ देंगे। तो देखिए जब हम चार को चार का उनचास में गुणा करेंगे और उनतीस उसमें जोड़ेंगे तो आ जाएगा हमारा दो सौ पच्चीस बटे में उनचास। क्या आ जाएगा, दो सौ पच्चीस बटे में उनचास। अब ये बताइए दो सौ पच्चीस किस संख्या का वर्ग है, पंद्रह का, उनचास किसका है, सात का। तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब वर्गमूल निकालने के लिए कह रहा था तो हम दो सौ पच्चीस का अलग निकाल लेंगे, उनचास का अलग, लेकिन हमें इतने वर्गमूल तो याद ही हैं, इसकी तो निकालने की नौबत नहीं आएगी ना। तो अगर नहीं भी याद है तो आप लोग प्लीज़ एक से एक से लेके तीस तक वर्ग याद कर लीजिए, अन्यथा आप इतना अगर छोटा छोटा वर्गमूल पेपर में निकालने लगे तो आपका टाइम बहुत ख़राब चला जाएगा और हो सकता है आप पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट ही ना कर पाएँ, तो क्या फ़ायदा है ना। तो आप याद कर लीजिए, आपको हल करने में भी आसानी हो जाएगी। चलिए सातवीं नंबर सवाल में हमसे कहा जा रहा है कि एक हज़ार आठ सौ उनचास का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। फिर देखिए वर्गमूल ही कह रहा है एक हज़ार आठ सौ उनचास, यही क्वेश्चन है, फिर से देख लिया जाए। हाँ, इसका हमें वर्गमूल बताना है, तो वर्गमूल निकालने के लिए पहले कुछ इस प्रकार का हम लोग डायग्राम तैयार करते हैं, ठीक है, और पीछे से क्या करते हैं, जोड़ा बनाते हैं। रुकिए दो मिनट। तो देखिए हमने पीछे से जोड़ा बना लिया। अब देखिए, अब बताइए ऐसी कौन सी संख्या है जिसका वर्ग अठारह से कम आएगा? चार है ना, तो यहाँ चार लिखिए, इसके नीचे एक और चार ऊपर भी लिख दीजिए, तो चार का वर्ग क्या आएगा, सोलह, और अठारह में से सोलह जाएगा तो दो, और दो जोड़े उतर आएंगे ऐसे। अब देखिए चार चार क्या हो जाएगा, आठ, आठ हो जाएगा। अब बताइए किस संख्या से बढ़ाएं, उस जो संख्या हम यहाँ बढ़ाएंगे उसी से गुणा करना पड़ेगा ना, जो संख्या हम बढ़ाएंगे उसी से हमको गुणा करना पड़ेगा, या तो इससे कम आ जाए या तो इसके क्या आ जाए, बराबर आ जाए। तो देखिए हम तीन बढ़ाते हैं और तीन से ही गुणा करते हैं, तीन त्रिक के नौ, तीन अठे चौबीस, ये पूरा क्या हो गया कैंसिल, ये तीन हम यहाँ भी लिख देते हैं। यानी दोस्तों अठारह उनचास किसका था वर्ग, तेईस का। अठारह उनचास का वर्गमूल क्या है, तिरालीस है, और ये किस, और ये वर्ग, इसका वर्ग क्या होगा, अठारह उनचास, यानी एक हज़ार आठ सौ उनचास, ठीक है। चलिए आठवीं नंबर सवाल हम देख लेते हैं। आठवीं नंबर सवाल में हमसे कह रहा है दोस्तों कि दो सौ नवासी का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। देखिए कह रहा है दो सौ नवासी का वर्गमूल ज्ञात कीजिए, हमें इसका बताना है कि वर्गमूल क्या होगा ना। तो देखिए वैसे फ़िलहाल कुछ बच्चे तो अभी इसमें देखिए मैं बता रही हूँ वर्गमूल निकालना, ठीक है। देखिए कुछ इस प्रकार का डायग्राम तैयार करिए, ठीक है। अब देखिए पीछे से दो अंक का जोड़ा, अब यहाँ नहीं बन रहा है तो आगे एक जीरो बढ़ा दिए। अब बताइए किस संख्या का वर्ग दो से कम है, एक का है, किसका है, एक का है। तो यहाँ एक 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 माइनस करने पे भी आएगा, दो जोड़े उतर गए, मतलब एक जोड़ा उतार लिया, दो अंक उतार लिया। अब इसे जोड़ेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, दो आ जाए। अब बताइए किस संख्या से गुणा करा जाए कि या तो इसके बराबर या तो इससे कम। अगर हम तीन से करेंगे तो बहुत कम आ जाएगा, तो एक काम करते हैं सात से करते हैं, तो सात सत्ता उनचास, चार सात दूनी चौदह, चार अठारह, यहाँ पूरा क्या कट गया, यहाँ भी सात, यानी दोस्तों दो सौ नवासी किसका वर्ग था, किसका वर्ग था, दो सौ नवासी का वर्गमूल क्या है, सत्रह है, क्या है, सत्रह। अब बात ये थी दोस्तों कि पहली बात तो हमने आपको कहा था कि एक से तीस तक वर्ग आप याद कर लीजिए। अब, अब बताइए इसका भी वर्गमूल आप निकालने बैठेंगे तो फिलहाल हम बता दिए हैं, आना चाहिए, देखिए आना चाहिए, लेकिन अगर कुछ चीज़ें याद कर लीजिए तो ज़्यादा बेटर रहे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए नौवीं नंबर सवाल में हमसे कहा जा रहा है कि 800 में से कम से कम किस संख्या को घटाया जाए कि इस प्रकार से प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग हो। फिर से क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, ध्यान से सुनिए। 800 में से कम से कम किस संख्या को घटाया जाए कि इस प्रकार से प्राप्त संख्या एक पूर्ण वर्ग हो। तो चलिए पहले हम लोग इसका वर्ग ही निकाल लेते हैं, आई मीन इसका वर्गमूल करते हैं, किसका, 800 का। कुछ इस प्रकार का डायग्राम तैयार किया। चलिए जोड़ा बना लेते हैं, बन गया। तो दो ना, 8 से कम किस संख्या का वर्ग है, 2 का, तो यहाँ क्या आएगा, चलिए इसे जोड़ लेंगे। अब बताइए किस संख्या को बढ़ाएं और उसी से उसमें गुणा भी करना पड़ेगा, तो हम क्या बढ़ाएं, थोड़ा सोचिए कि ऐसी कौन सी संख्या हम उसके बगल में बढ़ा दे ताकि देखिए गुणा भी उसी से करेंगे, या तो कम आ जाए या तो उसके बराबर आ जाए, ठीक है। दो ही स्थिति होंगी, या तो कम या तो बराबर। चलिए फिर अगर हम लोग 1 करें या फिर 2 करें या फिर 3 करें, 4 5 6 7, दैट हम 8 रखते हैं। क्या करते हैं, 8। चलिए 8 यहाँ बढ़ाते हैं और 8 से ही गुणा करते हैं। आठ अठाई चौंसठ, हासिल क्या हो जाएगा, 6, ठीक है। आठ चौ बत्तीस, बत्तीस छः अड़तीस, घटाएंगे तो यहाँ क्या आएगा, 16, इधर भी 8। यानी दोस्तों 16 क्या हो रहा था, बच रहा था। जब मैंने 800 का वर्गमूल निकाला तो 16, अगर ये 16 ना होता तो हमें यकीन है कि 800 पक्का किसी न किसी का वर्ग होता। अब 800 नहीं, अगर हम मतलब कि अगर इस 800 में 16 ना होता, यानी कितना होता, 784, तो ये पक्का किसी न किसी का वर्ग होता। तो फिर एक काम करिए, यही इतना शेष बच रहा था तो 800 में 16 घटा दी, अब जो आया 784 हमारा किस संख्या का वर्ग है, यही ऊपर 28 का वर्ग है, ठीक है। ऐसे हम लोग इस प्रकार के सवालों का जब बोल देता है कि कम से कम कौन सी संख्या घटाई जाए, तो पहले हम लोग उसका वर्गमूल निकालते हैं, जो रिमाइंडर बचता है उस संख्या के वर्गमूल, जो जिस संख्या का वर्गमूल निकालने के लिए कहता है उसी में हम माइनस कर देते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए सवाल हमारी क्या है। अगली सवाल है दोस्तों 10वीं नंबर है कि सरल कीजिए। देखिए हमें सरल करना है, रूट में 1.69 प्लस रूट में 0.25 पूरे का बटा है, रूट में 1.44 माइनस रूट में 0.36, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए फिर मैंने वही चीज़ कि आप वर्ग याद कर लीजिए 1 से 30 तक, तो मुझे याद है, हम भी हम लोग हल करते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम करते हैं पॉइंट हटा लेते हैं। क्या करते हैं, पॉइंट हटाते हैं। चलिए पॉइंट हटाने की क्रिया हम इस तरफ से शुरू करते हैं। तो जब इसका हटाएंगे तो किसके बटे में क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा ना, दशमलव के स्थान पे 1, दशमलव के बाद 2 अंक तो 2 जीरो प्लस इसका भी हटाते हैं।
यहाँ भी सौ आएगा पूरे का बटा, इसका भी हटाते हैं, यहाँ भी सौ आएगा, इसका भी हटाएंगे तो यहाँ भी सौ आएगा, आ गया सौ। तो अब चलिए देखिए एक सौ, ये जो एक सौ उनहत्तर है किसका वर्ग है, तेरह का, सौ किसका वर्ग है, दस का, पूरे का हम होल स्क्वायर कर रहे हैं, ठीक है, बटे में क्या, और इस, इसके साथ क्या है, रूट है, प्लस पच्चीस पाँच का सौ दस का, इसका हम होल स्क्वायर, पूरे का बटा बारह दस का होल स्क्वायर, फिर इस पे क्या लगा हुआ है, रूट, माइनस छः दस का होल स्क्वायर, फिर इस पे क्या लगा हुआ है, रूट। थोड़ा सा आप देख लीजिए हमने इसको कैसे किया। देखिए जब हम देखिए थोड़ा सा ऊपर ये जगह दिख रही है, आप देखिए उनहत्तर किसका वर्ग है, तेरह का, सौ किसका वर्ग है, दस का, तो हम ऐसे लिखेंगे ना, ऐसे ही तो लिखेंगे। इसके साथ क्या था, ऊपर रूट था, तो इसको हम जानते हैं, आप जब घातांक पढ़ेंगे ना, जब आठ नौ में जाएंगे तब ये आपको चीज़ पता चलेगी। फिलहाल अभी बता दिया जा रहा है क्योंकि क्वेश्चन में आप क्या आया हुआ है, ठीक है। तो ऐसे लिखेंगे क्योंकि तेरह का वर्ग क्या है उनहत्तर बटे में दस का वर्ग क्या है सौ। अब इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं होल स्क्वायर करके, इसका मतलब कि ये स्क्वायर तेरह के साथ भी है और दस के साथ भी है, जो कि क्रिया हमने स-, चारों, चारों उसमें ये देखिए कर रखी है ना, कि ये जो दो है ये तेरह के साथ, दस के साथ, पाँच के साथ, दस के साथ, छः के साथ, दस के साथ, बारह के साथ। अब चलिए आगे, आपको भली भांति पता है कि रूट से वर्ग क्या हो जाता है, कट जाता है, काट दिया। चलिए यहाँ आया one point three plus zero point five बटे में one point two minus zero point six. इतनी बात समझ में आई। देखिए आएगा तेरह बटे में दस, क्या आएगा तेरह बटे में दस, एक जीरो तो एक अंक के बाद दशमलव यानी वन पॉइंट तेरह, ऐसे सब में किया है। अब देखिए जब इसे जोड़ेंगे तो यहाँ आएगा वन पॉइंट एट, घटाएंगे तो आएगा जीरो पॉइंट सिक्स, फिर इसे काट दीजिए, आ जाएगा हमारा राइट आंसर तीन, ठीक है। चलिए अब हम लोग हल करते हैं अपनी अगली नंबर सवाल, जो हमारी ग्यारहवीं नंबर सवाल है। चलिए देखिए ग्यारहवीं नंबर सवाल में हमसे फिर सरल करने के लिए कह रहा है, कह रहा है कि रूट में दो सौ नवासी प्लस रूट में एक सौ चौवालीस माइनस रूट में दो सौ पच्चीस। ये सवाल हमें क्या करना है, सरल करना है, ठीक है, आई मीन हल करना है। तो देखिए जो दो सौ नवासी ये किसका वर्ग है, सत्रह का वर्ग है। अभी जस्ट हम लोगों ने निकाला था, दिखाया ये पेज ए, ये देखिए निकाले इसी पेज में ना, तो दो सौ नवासी किसका वर्ग था, सत्रह का। चलिए अब देखिए एक सौ चौवालीस किसका है, बारह का है, दो सौ पच्चीस पंद्रह का है, अब वर्ग से रूट क्या हो जाएगा, कट जाएगा। यहाँ बचा सत्रह प्लस बारह माइनस पंद्रह। चलिए पहले प्लस प्लस को जोड़ेंगे तो यहाँ आएगा उनतीस माइनस पंद्रह, हल करेंगे तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, चौदह। ठीक है, आई होप कि आपको सवालें भली भांति समझ आ रहे होंगे। चलिए आगे की सवालें भी हम लोग हल करते हैं। अगली नंबर जो हमारी सवाल है फ्रेंड्स, देखिए यानी जो हमारी बारह नंबर सवाल है, क्या है बारह नंबर सवाल जो देखिए वो क्या है, कह रहा है कि बारह बटे में रूट में तीन सौ चौबीस प्लस रूट में एक सौ चौवालीस बटे में अठारह। ये सवाल हमें क्या करनी है, सरल करनी है। क्या करनी है, सरल। इसका मतलब है कि इसे हल करेंगे हम लोग। तो चलिए पहले जो रूट दिख रहा है उसे हटाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए बारह जो इसके अंदर रूट में संख्या है ये किसका वर्ग है, अठारह का वर्ग है, यानी तीन सौ चौबीस का वर्गमूल क्या है, अठारह। अब एक सौ चौवालीस का वर्गमूल क्या है, बारह। बार बार आ रहा है तो इसे तो याद ही कर लीजिए। अब बताइए वर्ग से रूट क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो बारह बटे में अठारह प्लस बारह बटे में अठारह, लासा लेंगे तो अठारह ही आने वाला, लासा मासा तो हम बताएं ही आप लोग। तो बारह प्लस बारह यहाँ जाएगा चौबीस बटे में अठारह, छः चौक चौबीस, छः त्रिक अठारह, यानी चार बटा तीन हमारा राइट आंसर। ठीक है, चलिए अब अगली सवाल यानी तेरह नंबर सवाल की ओर बढ़ते हैं। इस सवाल में हमसे कह रहा है कि एक सौ पचास बटे में रूट दो सौ पच्चीस इंटू वन बाई टेन को सरल करिए। अब इसे सरल करना है, ठीक है, इस सवाल को हमें क्या करना है, सरल करना है। तो देखिए इसे कैसे करेंगे, पहले रूट हटाइए। तो देखिए जो रूट के अंदर संख्या है वो पंद्रह का वर्ग है, क्या है, इंटू वन बाई टेन था ही। अब रूट से क्या हो जाता है, वर्ग कट जाता है, तो यहाँ आएगा पंद्रह गुणे में वन बाई टेन। तो अब देखिए एक जीरो से एक जीरो, पंद्रह से पंद्रह कट गया, बचा क्या हमारा एक। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, एक। ठीक है, चलिए देखते हैं अपनी हम चौदह नंबर सवाल। चौदह नंबर सवाल में फ्रेंड्स हमसे कह रहा है कि अठारह गुणे में बहत्तर गुणे में एक सौ पाँच बटे में अड़तालीस गुणे में तीन सौ पंद्रह इक्वल रूट में क्वेश्चन मार्क। ये सवाल है, हमसे पूछा जा रहा है कि बताइए क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी संख्या आने वाली है। आप क्वेश्चन मार्क के स्थान पे यक्स कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, यक्स। ऐसे में आपको करने में आसानी होगी। तो चलिए देखिए हम लोग इसे हल करते हैं। तो ध्यान रहे हम क्वेश्चन मार्क की जगह यक्स का प्रयोग करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए आप जब अठारह बहत्तर एक सौ पाँच का गुणा करने वाले हैं तो आएगा हमारा एक लाख एक लाख छत्तीस हजार अस्सी, ठीक है। और जब अड़तालीस तीन सौ पंद्रह का गुणा करेंगे तो पंद्रह हजार एक सौ बीस, यहाँ क्या था, रूट में यक्स था, था। अब जब इसे हम लोग काटेंगे तो यहाँ आने वाला है नौ, क्या आने वाला है, नौ। इधर क्या है, रूट में यक्स है। आपको आज हम एक चीज़ बताते हैं, ध्यान रखिए कि जब भी आपको रूट में यक्स मिल जाए, ठीक है, जब आपको रूट में यक्स मिल जाए, ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स हम लोग यक्स को रूट के कब्जे से हटाने के लिए, ठीक है, दोनों पक्षों का वर्ग कर देते। अगर यक्स में रूट है, ठीक है, अगर रूट के अंदर कौन है, हमारे यक्स जी हैं, तो उनको हम हटाने के लिए दोनों पक्षों का क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। मान लीजिए ये रूट कोई चोर है, हमारे यक्स को पकड़ लिया है, तो इसको हटाने के लिए हम दोनों पक्षों को क्या कर देते हैं, वर्ग। चलिए करते हैं हम लोग दोनों पक्षों का वर्ग। तो अब यहाँ करेंगे तो नौ का वर्ग क्या हो जाएगी, इक्यासी। अब देखिए root x into root x, ठीक है, आंसर क्या हो जाता है, यक्स हो जाता है। क्या हो जाता है, यक्स। क्योंकि देखिए दोस्तों, जब आप root x into root x करेंगे तो आएगा रूट में यक्स स्क्वायर, स्क्वायर से क्या हो जाता है, रूट कट जाता है, आ जाता है हमारा यक्स। यानी दोस्तों यक्स के स्थान पे, यानी क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कौन सी संख्या, इक्यासी। चलिए बात आती है पंद्रह नंबर क्वेश्चन की। अब देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन में है खूब बड़ा सा रूट, ये इतना बड़ा सा, उसके बाद ब्रैकेट में एक सौ तैंतीस माइनस नवासी प्लस पच्चीस गुर्दे में चार, ये हमारा प्रश्न है, इसी को हमें क्या करना है, सरल करना है। तो चलिए सबसे पहले जो ब्रैकेट में हम लोग उसे हल कर लेते हैं ना। तो चलिए एक सौ तैंतीस में से हम लोग क्या करते हैं, नवासी घटाते हैं। जब आप एक सौ तैंतीस में नवासी घटाएंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, चौवालीस प्लस, और सौ में पच्चीस में चार का गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, सौ। अब चलिए एक चौवालीस में सौ जोड़ेंगे तो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस किसका वर्ग है, आई मीन एक सौ चौवालीस का वर्गमूल क्या है, बारह। तो स्क्वायर से रूट कट गई, हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, बारह। ठीक है, चलिए सोलह नंबर सवाल देखिए। सोलह नंबर सवाल में हमसे कह रहा है कि रूट दो सौ छप्पन इंटू फोर का स्क्वायर इक्वल यक्स, तो यक्स का मान बताइए। हमसे किसका मान पूछ रहा है, यक्स। आप ये बताइए दो सौ छप्पन किसका वर्ग है, सोलह का। वर्ग से रूट कट इंटू फोर, अगर इसको हम फोर का वर्ग कर दे तो यहाँ सोलह यक्स, तो देखिए सोलह इंटू सोलह इक्वल यक्स, फिर हमारा क्या आ जाएगा दो सौ छप्पन इक्वल यक्स, यानी यक्स बराबर क्या हो जाएगा दो सौ छप्पन। ठीक है, चलिए सत्रह नंबर सवाल में है फ्रेंड्स, देखिए यहीं पे हल कर देते हैं।
ज़्यादा बड़ी सवाल नहीं है, देखिए यहाँ लिखा हुआ है रूट में यक्स बटे में सोलह इक्वल पंद्रह बटे में आठ, ये हमारा प्रश्न है। फिर वही हमसे किसका मान पूछ रहा है, जानते होंगे यक्स का। किसका पूछ रहा है, यक्स का। देखने में समझ में आ रहा है कि यक्स का पूछ रहा है, बाकी आपको अगर आता होता तो आप ये वीडियो प्ले ही ना करते ना। तो मतलब दिख रहा है कि बाकी हर जगह अंक है, यही अंक नहीं, तो नहीं पक्का इसी का मान पूछ रहा होगा। चलिए अब बाकी हम लोग हल करते हैं। यहाँ पर इसे काट दे, थोड़ा सिंपल हो जाए। तो जब हम मैंने आपको बताया था यदि बराबर का चिन्ह रहे तो सामने सामने कट जाता है, ठीक है, और यदि यही गुणे का चिन्ह होता तो सामने सामने कटता। तो यहाँ काटेंगे तो आठ दूनी सोलह, यहाँ एक, अब तिरिया का गुणा करते हैं, यक्स में एक का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, रूट में यक्स ही आएगा। अब पंद्रह दूनी क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा ना। अब फिर वही नियम, हमारे यक्स जी को किसने पकड़ लिया है, रूट ने कब्जा कर लिया है उन पे। तो उनको छुड़ाने के लिए हम दोनों पक्षों का क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। जब हमने दोनों पक्षों को वर्ग किया तो रूट ने क्या कर दिया, छोड़ दिया हमारे यक्स को। यहाँ क्या आ गया, नौ सौ तीस का वर्ग क्या होता है, नौ सौ। समझ गए कैसे हुआ। चलिए आगे के सवाल है दोस्तों, इधर पन्ना ये रहा स्पेस। देखिए आगे की जो हमारी सवाल है वो है अठारहवीं नंबर, कह रहा है कि 625 का वर्गमूल बताइए। किसका दोस्तों, 625 का। पहले निकाल देते हैं इसका वर्गमूल हम लोग, आगे एक जीरो क्योंकि जोड़ा कंप्लीट नहीं था ना, दो लोग पेयर में होते हैं। तो अब बताइए छः से कम किसका वर्गमूल है, दो का। तो यहाँ आ जाएगा चार, बचेगा दो और एक जोड़ा उतर आया। तो अब इसे जोड़ेंगे तो क्या चार, अब पाँच से हम लोग गुणा करते हैं, पचाम पच्चीस, हासिल लगे दो, पाँच चौ बीस, दो बाईस, यहाँ तो कैंसिल, ये पाँच यहाँ, यानी छः सौ पच्चीस की संख्या का वर्ग था दोस्तों, पच्चीस का था, ठीक है। चलिए अठ अब अठारहवीं हो गई, उन्नीसवीं नंबर सवाल देख लीजिए। उन्नीसवीं नंबर सवाल में कह रहा है सोलह सौ का वर्गमूल, सोलह सौ का किसका कह रहा है, सोलह सौ का। फिर हम लोग किसका निकालते हैं, अब हम लोग सोलह सौ का निकालते हैं। कुछ इस प्रकार का डायग्राम तैयार किया, जोड़ा बनाया। अब देखिए सोलह से कम या फिर सोलह के बराबर किसका वर्ग, चार का। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग ये जीरो आ गया, अब यहाँ पे जीरो उतरेगा, ठीक है। अब इसे हम लोग जोड़ेंगे तो आठ आ जाएगा, क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो अब हम लोग यहाँ जीरो बढ़ाएंगे, जीरो से गुणा करेंगे ताकि यहाँ क्या आ जाए, जीरो जीरो आ जाए। तो ये पूरा क्या हो गया, कट गया। तो यहाँ भी जीरो लिख देंगे, यानी दोस्तों चालीस का वर्ग क्या होगा, सोलह सौ होगा। क्या होगा, सोलह सौ होगा, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं बीसवीं नंबर सवाल। बीसवीं नंबर सवाल में हमसे कह रहा है देखिए ये इतना बड़ा सा रूट प्लस वन बटे में यक्स, ये सवाल लिख दे। ये देखिए रूट में है वन प्लस यक्स बाई एक सौ चौवालीस इक्वल तेरह बटे में बारह। दोस्तों हमें इसमें यक्स का मान खोजना है। क्या खोजना है? यक्स का मान, ठीक है, यक्स का मान हमें इसमें बताना है। तो देखिए सबसे पहले हम करते क्या हैं, चलिए पहले हम लोग इसे इसमें गुणा कर देते हैं, फिर इसे जोड़ देते हैं। तो जब हम लोग इसमें इसमें गुणा करेंगे तो एक सौ चौवालीस प्लस यक्स बटे में एक सौ चौवालीस ही आएगा, इक्वल तेरह बटे में बारह। अब देखिए हमारे यक्स जी करली में है, यानी रूट में है ना, तो दोनों पक्षों का वर्ग करते हैं उनको छुड़ाने के लिए। क्या करते हैं, दोनों पक्षों का वर्ग कर दिया। अब देखिए यहाँ से रूट तो स्क्वायर कट गया, तो यहाँ आएगा एक सौ चौवालीस प्लस यक्स बटे में एक सौ चौवालीस, यहाँ आएगा क्या एक सौ उनहत्तर बटे में एक सौ चौवालीस। तेरह का ये मैंने बताया था ना, ये स्क्वायर इसके लिए भी इसके लिए, तो इसका वर्ग तो एक सौ उनहत्तर, इसका वर्ग एक सौ चौवालीस। अब बताइए बराबर पे है तो ये, ये क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। तो एक सौ चौवालीस प्लस यक्स इक्वल एक सौ उनहत्तर, ये प्लस में है उधर जाके माइनस में हो जाएगा, तो एक सौ उनहत्तर में एक सौ चौवालीस जाएगा, आएगा हमारा पच्चीस, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों हमने आपको पूरी बीस सवालें करा दी हैं जैसा कि हमारी प्रश्नावली में दे रखा था, ठीक है। I hope कि मैंने जितनी भी सवालें बताई आपको समझ आई होगी। यदि आपको समझ आया है तो प्लीज़ comment box में ज़रूर बताइएगा, और साथ ही साथ जो परेशानी होगी, जो बातें कुछ नहीं समझ आई होगी, comment box उसके लिए है, करिए, बताइए, और क्या चीज़ आपको चाहिए उसके लिए भी आप कमेंट करिए। तो फ़िलहाल I hope कि आपको मेरा वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया है, ठीक है दोस्तों। तो आप जितना मैंने बताया उसकी एक बार फिर प्रैक्टिस करिए, जितना हो सके आप उस ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। बस यही एक रास्ता है आप लोगों के लिए जिससे आप लोग jnv को क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। क्लास सिक्स में आपका वहाँ एडमिशन हो सकता है, तो जितनी हो सके उतनी मेहनत करिए। फिलहाल अभी के लिए हम चलते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट को लेकर। जय हिंद, वंदे मातरम।